करें वेलकम टो माई युट्व चैनल श्विकिंग स्टिक्स मेरा नाम तुशाइश शर्मा और मैं आपको शिखाने वाला हूं इस चैनल पर नुछ पेपर स्टिक्स और तो के सीवें आप तो मैं आपको तेंगे हो इक आपको जिन्हें पर दाने के स्टिक्स बणाने के लिए मन चाहिए निएस्टेसर को दो। जमें सब्रकें च्छाहिएें वेल ल्होंड़ाद थै Exist art और इसके इंडे हमारी स्वेटर बोलने वाली तो सबसे तरह करेंगे जान पीफ इस को कट करने मेंुश्पेपर एक मीड़ फालनी इसको हमbles हीजिते कि कम सब्सबसे पहले करेंगे कि कंगыш अब इसको हम एक बार और फोल्ड करेंगे तो हमारे मेट वाला निउस्पेपर दो बार फोल्ड हो जुए देखे एक बार से यहां पर हुआ था हम क्या करेंगे सबसे पहले इसको यहां से कट करेंगे इसके हम शीट्स कट करेंगे स्टिक्स बनाने के लिए निउस्पेपर की सबसे पहले हमें शीट्स कट करने बढ़ती हैं इस्टिक्स बनाने के लिए तो हम स्केल के मदब से शीट्स कट करेंगे न्यूस्पेपर शीट्स हमारे एक बड़े न्यूस्पेपर में से न्यूस्पेपर की एट शीट्स कट होगी है तो हमारी यह बड़े बड़ीजीं कट होई है यह इसको भी मीड में से कट करेंगे तो हमारी इस टिक्स कट पीद्स कट हो गई है है तो शेथ को ऐट इसा यह काउंट करते हैं अज़े अच्ट एट शेट अभरी कट हो गई है आई तो आये महा आपको इसे स्टिक्स बनाने जिखाते हूं इसे न्यूस्पेपर इस्टिक्स कैसे बना दें इंतु तरहई है हम एक सीट्स ते पेगा लेता है तो आप सुचू इसके हर टाल कोमिर को मैं सुच्ट करें सो ऑड़ाने को स्थिक्स को बनाना सुच में जालो में एक ऍटक करते हैं हम हमारे पिली यह एक जह बाहनों है उतनी क्या आपСामित गदिमाद शीच आप में रखना है जब भी आप स्टिक्स बनें तो ध्यान रखें कि हम जब भी स्टिक्स बना रहे हैं यह शेप आनी चाहिए इस शेप में रखना है हमारे को स्टिक्स को कि दिरे दिरे इसको इसी रोल करेंगे कि एक साइट से रोल करते रहे हैं अपने आख फोल्ड हो जाएगी पर एंड पॉइंट पर हम क्या लगाएंगे इसमें पर किसी फैविक्स हम इसको रोल करतेंगे कर देख सकते हैं हमारीrichten नियूस टेपर इस्टिक्स बिल्कुल रडी है कि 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 अनदर हमने कुछ नहीं लागाया शीरफंद द न्यूस टेपर की सीट को कट किया एक फोल्ड कीया है तो हमारी इस वाले कॉर्णनर से भी इसको रॉल करेंगे अगर को कि अगर कि अगर कि अगर कि अगर को अगर को अगर को पैविक और सिर्फ एंड वाले पॉइंट पर ही लगाना है यह थे हमारी कि पर कि देखिए मैंने पहले की कुछ बना और कर रखे वी हैं सेम साइस की बनते है सब का साइस विलकुल रहता है कोई भी स्टिक्स ले लिए आप अब आप अगर आपकी शीट्स बिलकुल सेम साइज में कटी हुई है और आपकी निजस्टेपर इस्टिक्स अगर आप सेम इसमें बना रहे हो तो आपकी बिलकुल भी गलत नहीं बनेगी देगे यह बिलकुल सारी एक्वल है कि इसकी शीट्स की कटिंग थी बिलकुल इक्वल थी तो आप भी कोशिश करें कि जब भी आप शीट्स कट करें तो बिलकुल इक्वल साइज में करें आपको पताया भी है कि शीट्स कैसे कट होती है इस साइज में रिक्टेंगल साइज हो शोटरूरोपल तो ये थी हमारी न्यूसपर स्टिक्स आशाळता हूँ कि आपको स्टिक्स बनानी आग होगी डिक तो आप इसी तरह से अपने घर पर जादो पर उसको इसने घर पर को भांखयी यह दिश्टपर दुरू contribute। विश्ज नुडू गयों तो प्लीज वाइज बाइ बाइब शुत्राइब जो दुत कि अविद्वाइब शुत्राइब दो जो किया बाइब